Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ एक पैंट की mohri का डिज़ाइन। तो ये डिज़ाइन हम कटवर्क के साथ में बनाएंगे और डोरी के साथ में बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने देखिए पेस्टिंग पेपर का यूज किया है, आप इसकी जगह पर बुकरम का भी यूज कर सकते हैं। तो ये मैंने यहाँ पे पहले से ही कट करके रखी हुई है और इसकी जो मैंने लेंथ रखी है वो मैंने पौने दो इंच रखी है। ये देखिए पौने दो इंच मैंने इसकी लेंथ रखी है और इसकी जो हम चौड़ाई लेंगे वो हम अपनी पैंट की mohri के अकॉर्डिंग रखेंगे। और इसमें जो हम डिज़ाइन देने वाले हैं उस डिज़ाइन के लिए मैंने ये एक बुकरम का छोटा सा पीस कट करके रखा है जिसकी मैंने चौड़ाई रखी है दो इंच और इसकी लेंथ मैंने रखी है पौने दो इंच। तो लेंथ हम इसकी सेम रखेंगे जितनी हमारी हमने ये पेस्टिंग पेपर की ली है, पौने दो इंच। तो अब इसको हम पहले ड्राफ्ट को इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। इस पीस को हमने इस तरह से फोल्ड कर लिया है। अब इसमें सबसे पहले हम ऊपर की साइड हाफ इंच पर मार्किंग कर लेंगे। हाफ इंच पर हम इस तरह से मार्किंग कर लेंगे। अब ये जो हमारा नीचे का स्पेस आया है ये हमारा सवा इंच आया है। अब इसमें हम अपने डिज़ाइन को ड्रॉ करेंगे। तो देखिए हमें इस तरह से इसमें डिज़ाइन ड्रॉ करना है, इस तरह से। तो डिज़ाइन हमने इसमें ड्रॉ कर लिया है। अब हम इसकी cutting कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हम इसकी cutting कर लेंगे और ये हमारा एक डिज़ाइन का छोटा सा ड्राफ्ट हमारा बनके रेडी हो गया है। इसको रखते हुए हम अपनी पूरी पेस्टिंग पेपर में इस तरह के डिज़ाइन जो है ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ से पहले हम साइड से दोनों साइड में एक एक इंच हम मार्क कर लेंगे। इस तरह से एक या डेढ़ डेढ़ इंच पर आप मार्किंग कर लेंगे। तो जो हमने मार्किंग की है वहाँ से हम अपने इस तरह से ड्राफ्ट को रखेंगे और इस पर मार्किंग कर लेंगे हम डिजाइन के चारों तरफ इस तरह से। और गाइज अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर ले, जिससे कि मेरे आने वाली सभी वीडियोज का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो देखिए इसी तरह से हम अपने ड्राफ्ट को रखते हुए इसमें डिज़ाइन ड्रॉ कर लेंगे। ये देखिए साइड में भी हमें डेढ़ इंच या एक इंच जो भी आप छोड़ना चाहे वहाँ पे मार्किंग कर लेनी है और वहीं तक हमें अपने डिज़ाइन को इस तरह से ड्रॉ करना है। इसी तरह से हम इस पूरी पेस्टिंग में इस तरह से डिज़ाइंस अपने ड्रॉ कर लेंगे। तो अब मैं इसकी cutting कर रही हूँ। वीडियो थोड़ी लेंथ ही है क्योंकि मैंने इसमें पूरा डिटेल से आपको समझाने की कोशिश की है, तो वीडियो को स्किप ना करें, पूरा एंड तक देखें। तो देखिए इस तरह से हम अपनी सभी की इनकी cutting कर लेंगे।
तो cutting मैंने कर ली है, अब मैं इसको करूँगी कपड़े पर पेस्ट। तो ये जो मैंने कपड़ा लिया है, ये मैंने लेंथ में लिया है पाँच इंच तक और इसकी चौड़ाई हम रखेंगे जितना हमारा ये डिज़ाइन बन के रेडी हुआ है इतना। तो देखिए मैंने इसको इस तरह से पेस्ट कर लिया है, साइड में हाफ इंच कपड़ा ऊपर की तरफ छोड़ते हुए। अब जो हमने ऊपर की तरफ हाफ इंच कपड़ा छोड़ा है उसको हम इस तरह से फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे। इस तरह से आपको इसी तरह से इसको पेस्ट करना है कि ऊपर की तरफ आप हाफ इंच कपड़ा छोड़ दें। अब हम अपने ड्राफ्ट को इस तरह फोल्ड कर लेंगे और फोल्ड करने के बाद हमारा देखिए नीचे की साइड भी कपड़ा बचना चाहिए और ऊपर की साइड भी हमारा हाफ इंच के करीब कपड़ा बचना चाहिए। इस तरह से आपको फोल्ड करना है। अब हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। तो डिज़ाइन के हमें चारों तरफ इस तरह से सिलाई लगा लेनी है बुकरम के बिल्कुल किनारे पर। और ये जो आप कॉर्नर्स देख रहे हैं यहाँ पे आपको अच्छे से शेप देनी है, वरना जब आप इसको सीधा करेंगे तो शेप अच्छी नहीं आएगी। तो देखिए इस तरह से हम सिलाई लगा लेंगे अपने पूरे इस पे डिज़ाइन पर। अब सिलाई लगाने के बाद हम इसकी कर लेंगे cutting. थोड़ा सा कपड़ा हम एक्स्ट्रा छोड़ेंगे और बाकी का हम कट कर लेंगे। तो इस तरह के और भी डिज़ाइंस आपको मिल जाएंगे मेरे चैनल पर, सभी की प्लेलिस्ट बनी हुई है। अगर आप इंटरेस्टेड है तो आप जाके चेक कर सकते हैं। और सारी रीयूज stitching पैटर्न सभी की आपको वीडियो मिल जाएगी, ड्रेसेज की cutting stitching की। और आपको लगता है कि मेरा चैनल आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। आगे और भी ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोज मैं आपके लिए लेके आती रहूँगी। तो देखिए मैंने यहाँ पर कट लगा लिए हैं। अब हम इसको सीधा करते हैं अपने ड्राफ्ट को इस तरह से। पहले आप एक बार में रफली इसको सीधा कर लेंगे, फिर बाद में किसी शार्प चीज़ से आप इसके कॉर्नर्स को निकाल लेंगे। ये देखिए मैं फिंगर से इसको इस तरह से मैंने इस पर आयरन कर ली है और इसको अच्छे से सेट कर लिया है आयरन करके। और ऊपर की तरफ मैंने हाफ इंच कपड़ा रखते हुए बाकी का एक्स्ट्रा कपड़ा जो भी आप कट कर लेंगे। अब हम बनाएंगे अपनी डोरी स्ट्रिप्स। तो देखिए उसके लिए मैंने ये कपड़ा लिया है और इसकी मैंने चौड़ाई रखी है डेढ़ इंच और लेंथ आप इसकी ज़्यादा ही रखेंगे क्योंकि हमें कम से कम ट्वेंटी तक इसकी स्ट्रिप्स चाहिएंगी लगाने के लिए। तो इस पर मैंने फ्यूज पेपर को पेस्ट कर लिया है। अगर आपके पास फ्यूज पेपर नहीं है तो आप उसको स्किप भी कर सकते हैं, आप सिंपल कपड़े से डोरी बना लेंगे। तो देखिए दोनों साइड से हम इसको इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। अब इसको हम डबल फोल्ड करके इसके किनारे पर सिलाई लगा के एक अपनी स्ट्रिप तैयार कर लेंगे। तो ये जो स्ट्रिप हम बना रहे हैं इसकी चौड़ाई हमारी हाफ इंच तक होनी चाहिए। अगर आप फ्यूज पेपर अटैच करते हैं तो आपके जो है कपड़े में एक बाउंस आ जाएगा और हार्डनेस आ जाएगी। डोरी स्ट्रिप्स जो है हमारी हार्ड बनेंगे, जिससे कि हम बाद में जब इनमें डोरी का डिज़ाइन लगाएंगे तो उससे लुक काफ़ी अच्छा आएगा। इस तरह से हम अपनी स्ट्रिप बना के रेडी कर लेंगे।
तो एक हमारी हमारी mohri में हमें कम से कम 18 से 20 इस तरह की स्ट्रिप्स हमें यूज होंगी। सिलाई लगाने के बाद हम इसको कट कर लेंगे। देखिए ढाई ढाई इंच की हम इसमें से स्ट्रिप्स कट कर लेंगे इस तरह से। इस तरह से हम अपनी सारी स्ट्रिप्स को कट करके रख लेंगे। तो मैंने पहले से ही बना के और तैयार करके रखी हुई है और उनको कट करके रखा हुआ है। देखिए अब हम एक पेपर लेंगे। पेपर पे मैंने दोनों साइड में मार्किंग की है स्ट्रेट लाइन से, और जो बीच का मैंने गैप रखा है ये मैंने रखा है डेढ़ इंच। आप, आपकी मर्जी है, अगर आप डेढ़ इंच गैप रखना चाहते हैं, आप दो इंच गैप रखना चाहते हैं, तो मैंने डेढ़ इंच का इसका गैप रखा है। और इसकी जो हमें देखिए पेपर की जो हमें लेंथ रखनी है वो हमें अपनी ड्राफ्ट के डिजाइन की जितनी रखनी है। अब यहाँ से हम एक एक इंच पर मार्किंग कर लेंगे पेपर पर, देखिए दोनों साइड में, क्योंकि जब हम अपनी mohri की फिटिंग करेंगे तो हमारा कपड़ा एक या डेढ़ डेढ़ इंच साइड से भी फिटिंग में जाएगा। अब हम स्ट्रिप्स को एक साइड से पहले स्टिच करेंगे और स्ट्रिप्स के बीच का देखिए जो हम गैप देंगे वो हम हाफ इंच इसका गैप रखेंगे। जो हमने देखिए मार्किंग की है उसके ऊपर ही हमें बिल्कुल सिलाई लगानी है। और आप देख रहे हैं मेरी स्ट्रिप्स दोनों साइड में, मार्किंग के दोनों साइड में हाफ हाफ इंच तक एक्स्ट्रा आपकी जानी चाहिए स्ट्रिप्स। तो इस तरह से हम हाफ हाफ इंच के गैप में स्ट्रिप्स को स्टिच कर लेंगे पेपर पर इस तरह से। तो बाकी की सभी स्ट्रिप्स को मैं इस तरह से इसमें स्टिच कर लूँगी। तो ये देखिए मैंने सारी स्ट्रिप्स को इसमें स्टिच कर लिया है। अब हम दूसरी साइड से सिलाई लगाएंगे। दूसरी साइड से भी हम सिलाई लगा लेंगे और जो हमने मार्किंग की है उसी के ऊपर हमें सिलाई लगानी है। ये देखिए सिलाई हमने लगा ली है। अब अगर आपकी स्ट्रिप्स एक्स्ट्रा है हाफ इंच से तो आप उनको साइड से कट कर लेंगे और हाफ इंच ही हमें स्ट्रिप्स रखनी है, बाकी की हम एक्स्ट्रा कट कर लेंगे दोनों साइड से। तो देखिए दोनों साइड से मैंने इनकी cutting कर ली है। अब हम इसको स्टिच करेंगे अपने कटवर्क वाले डिजाइन में। ये देखिए अब एक साइड से मैं इसको कटवर्क वाले डिजाइन के साथ में स्टिच कर लूँगी इस तरह से। यहाँ से हम सिलाई लगाएंगे।
ये देखिए इस तरह। और जो हमने सिलाई लगाई है अपने स्ट्रिप्स को स्टिच करते टाइम बिल्कुल उसी के ऊपर हमें सिलाई लगाती रहनी है इस तरह से। तो इसके ऊपर हम सिलाई लगाने के बाद में इसको देखिए फोल्ड करेंगे अपने ड्राफ्ट को दूसरी साइड में पेपर के इस तरह। और फोल्ड करने के बाद अब हम इसके किनारे पे बिल्कुल एक सिलाई लगा लेंगे। एक सिलाई हम इसके ऊपर लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद में हमारा जो है ड्राफ्ट रेडी है। अब हम इसको स्टिच करेंगे अपनी पैंट की mohri में। तो ये देखिए डिज़ाइन हमारा बनके बिल्कुल रेडी है। हम इसको अब अपनी पैंट की mohri में स्टिच कर लेंगे। और जितनी भी आपकी ड्राफ्ट की लेंथ है ये बनके जो तैयार आई है, आप इसको नाप लेंगे कितनी लेंथ आई है इसकी तैयार। तो साढ़े तीन इंच मेरी इसकी लेंथ है, हाफ इंच ऊपर सिलाई में दबाने के लिए मैंने अलग छोड़ दिया है। अब जितनी आपकी ड्राफ्ट की लेंथ है उतनी आप अपनी पैंट की टोटल लेंथ में से कट कर लेंगे और तभी आप अपने ड्राफ्ट को इसमें स्टिच करेंगे। तो अब मैं इसको इसमें स्टिच कर लूँगी हाफ इंच कपड़ा दबाते हुए। जो हमारी ये सिलाई लगी हुई है बिल्कुल इसी के ऊपर हमें सिलाई लगानी है। ये देखिए इस तरह से। और सिलाई लगाने के बाद में हम इसको अब दूसरी साइड में फोल्ड करेंगे और एक सिलाई हम इसके ऊपर लगाएंगे। अब इसके साइड में मैं एक सिलाई और लगा लूँगी इस तरह से। तो ये हमारा डिज़ाइन यहाँ पे कंप्लीट है। अब मैंने ये डोरी बना के तैयार की हुई है। तो डोरी की लेंथ आपको देखिए काफ़ी ज़्यादा रखनी है और आप पतली सी डोरी बना के तैयार करेंगे। अब डोरी के एक कोने को हम इस स्ट्रिप में बीच में स्टिच कर लेंगे। यहाँ पर बिल्कुल सेंटर में हमें इसको स्टिच कर लेना है इस तरह से। अब स्टिच करने के बाद मैं यहाँ पे देखिए इस तरह से डोरी के साथ में डिजाइन बनाने वाली हूँ। अगर आपको ये चीज़ एक बार में समझ नहीं आ रही है तो आप इसको वीडियो को थोड़ा यहाँ से बैक करेंगे और दोबारा से देखेंगे, आपको पक्का समझ में आ जाएगा। और जब आप खुद ट्राई करेंगे तो आपको और भी अच्छे से समझ आएगा। बहुत ही ईजी डिज़ाइन है। इस तरह से आपको डिज़ाइन बनाते रहना है। देखिए डोरी को राउंड करेंगे हम स्ट्रिप के आगे तक और यहाँ से एक बार क्रॉस करेंगे और फिर इस स्ट्रिप के नीचे से हम क्रॉस करके निकालेंगे। अब इसको खींच लेंगे डोरी को। देखिए मैंने काफ़ी लंबी जो है डोरी यहाँ पे यूज की है, तो आपको डोरी काफ़ी अच्छी लेंथ में रखनी है। सेम प्रोसेस हम नेक्स्ट में करेंगे इस तरह से। तो ये देखिए हमारा डिजाइन बनते जा रहा है। इसी तरह से हमें बाकी की सभी स्ट्रिप्स में अपना डिजाइन जो है बना के रेडी कर लेना है।
ये देखिए सेम हमें आगे तक इसी तरह से बनाना है। एक बार हम इसमें बीच में से क्रॉस करेंगे और फिर डोरी के नीचे से निकालेंगे डोरी को, स्ट्रिप के नीचे से, और इसको अच्छे से हम टाइट कर लेंगे। तो ये हमारा डिज़ाइन देखिए बन के बिल्कुल रेडी है। और साइड से मैंने यहाँ पे डोरी को छोड़ दिया है थोड़ा काफ़ी अच्छी लेंथ में, जो हम mohri की फिटिंग करेंगे तो साइड से यहाँ पे ये दब जाएगी। डिज़ाइन हमारा बन के बिल्कुल रेडी है, काफ़ी सुंदर एंड यूनिक हमारा डिज़ाइन बन के रेडी हुआ है। अब हम इसमें से अपने इस पेपर को निकाल लेंगे। ये देखिए पेपर को हम निकाल के अलग कर लेंगे। तो प्लीज़ वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा। और आपका कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले। Thank you for watching.